Hello friends, welcome to Shweta's kitchen. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ Mango Mastani की रेसिपी, जो कि पुणे की बहुत ही फेमस है। उसी तरीके से आज मैं आपको मस्तानी बनाना बताने जा रही हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बेस बनाना बताऊंगी कि इसका बेस कैसे रेडी किया जाता है और इसको आपको किस तरह से सर्व करना है। तो अभी mango का सीज़न चल ही रहा है, तो इसे आप फ्रेश mango के साथ में घर में ही ईजिली प्रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अब हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मस्तानी बनाने के लिए हमें यहाँ लगेगा 500 हंड्रेड ml milk. तो ये यहाँ पे मैंने फुल फैट लिया है, आप कोई भी milk ले सकते हैं, बस बहुत ज़्यादा पतला ना हो। उसके बाद मैंने यहाँ ली है 100 ग्राम चीनी, ये हाफ कप के करीब होगी। उसके साथ मैंने लिया है two and half tablespoon custard powder. आप कस्टर्ड पाउडर कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, जो अच्छे ब्रांड का होगा आप उसका यूज़ कर सकते हैं। ये वनीला वाला मैंने लिया है, वनीला फ्लेवर का ही आपको यहाँ कस्टर्ड पाउडर यूज़ करना है। इस मस्तानी को मार्केट स्टाइल से ही प्रिपेयर करने जा रहे हैं, जैसे कि पुणे वगैरह में बनती है। तो इसमें अब हम सबसे पहले थोड़ा सा milk ऐड कर देते हैं कस्टर्ड पाउडर में। तो कस्टर्ड पाउडर का यूज़ होता है मस्तानी बनाने के लिए, और इसको हम अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं ताकि लम्स वगैरह ना रहे। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से इसको smooth आपको मिक्स कर लेना है और उसके बाद इसको पूरे milk में ऐड कर लेना है। तो यहाँ पे अब ये milk है, इसमें मैं ऐड कर देती हूँ और इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं एक बार। अगर हम इस कस्टर्ड पाउडर को गर्म milk में ऐड करके फिर मिक्स करेंगे तो लम्स वगैरह ज़्यादा बन सकते हैं, इसीलिए इसको आप पहले ही मिक्स कर लें। और अब इसे हम कुक करेंगे। अब इस मिक्सचर को हम पैन में डाल देते हैं और गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम ही रखेंगे और यहाँ पे आपको थिक बॉटम पैन का ही यूज़ करना है। और इसी के साथ अब हम ऐड करेंगे चीनी। तो 100 ग्राम मैंने यहाँ ली थी चीनी, वो सारी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसे हमें चलाते हुए कंटिन्यूसली कुक करना है। तो यहाँ पर देखिए मैंने 6 से 7 मिनट इसको अच्छे से कुक कर लिया है और ये काफ़ी थिक हो गया है। तो इसकी कंसिस्टेंसी हमें ऐसी ही रखनी है और गैस की फ्लेम को अब मैं बंद कर रही हूँ। और यहाँ पे अब इसको पहले हम ठंडा होने देंगे और उसके बाद ही फिर हम इसको फ्रिज में चिल्ड होने के लिए रखेंगे, क्योंकि मस्तानी जितनी ठंडी हम सर्व करेंगे उतना टेस्ट इसका इन्हेंस होता है, इसलिए इसको ठंडा करके आपको फ्रिज में चिल्ड होने के लिए रख देना है। तो अब यहाँ पर ये जो मस्तानी का बेस है ये रेडी हो चुका है। इसी तरह से आपको बेस बना करके रख लेना है और ये आराम से 3 से 4 दिन चल जाएगा। फ्रिज में आप इसको स्टोर कर सकते हैं। इस तरह से आप बेस बना करके इसमें अलग अलग फ्लेवर दे करके आप मस्तानी को रेडी कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पे Mango Mastani बना रहे हैं। तो मस्तानी के लिए मैंने यहाँ पे एक आम की प्योरी रेडी कर ली है। सिंपल मैंने आम लिया, उसको पीसेस में कट करके ग्राइंड कर लिया है और इस तरह से प्यूरी बना ली है। और यहाँ पर मैंने इसमें चीनी, milk वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया है, ऑलरेडी हमने सारा बेस में ऐड कर रखा था। मस्तानी के लिए बेस भी रेडी है और साथ ही मैं गार्निशिंग के लिए कुछ पिस्ता कट करके लिए हैं, बादाम कट करके लिए हैं और mango के पीसेस भी मैंने कट करके लिए हुए हैं। ये मैंने अल्फांजो mango लिए हैं, कोई भी मीठे आम आप यहाँ पे ले सकते हैं। और अगर mango अवेलेबल ना भी हो तो mango का एसेंस आता है, mango का इमल्शन आता है, रेडीमेड पल्प भी आता है, आप उसका यूज़ कर सकते हैं मस्तानी बनाने के लिए। उसके साथ मैंने यहाँ लिया है 1/3 कप milk, ये हम बेस में ऐड करेंगे। और अब इस mango प्यूरी को हम बेस में ऐड कर देते हैं। यहाँ पे आप 2 आम की प्यूरी बना करके भी बेस में ऐड कर सकते हैं।
और अब हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे सबसे पहले, ताकि बेस और ये जो हमने mango pulp डाला है ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और उसके बाद फिर हम इसमें milk ऐड करेंगे। अब यहाँ मैं इसमें ऐड कर रही हूँ milk, क्योंकि अभी भी थोड़ा सा थिक है। और यहाँ पर मैंने अपना बाउल भी चेंज किया क्योंकि मिक्स करने में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही थी, वो छोटा पड़ रहा था। और ये देखिए अब milk ऐड कर दिया है। अब साथ ही में हम एक ड्रॉप येलो कलर की ऐड कर देंगे। ये टोटली optional है, आप डालना चाहे तो डालें, अदरवाइज आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे मस्तानी की जो थिकनेस है वो ऐसी होनी चाहिए, इससे ज़्यादा हमें पतला नहीं करना है। मस्तानी इसी तरह सर्व की जाती है। अब यहाँ मैं ले रही हूँ एक ग्लास, ये 200 ml का ग्लास है, तो इस साइज़ के ग्लास से हम चार ग्लास मस्तानी बना करके रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमने ग्लास में निकाल लिया और यहाँ मैंने ये बड़ा वाला ग्लास लिया है।
और यहाँ पर अब हम इसमें सारी मस्तानी डाल देंगे। ये 450 ml का ग्लास है और इसको अब आप mango ice cream के साथ में सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे mango ice cream अवेलेबल नहीं थी तो मैंने दूसरे फ्लेवर की इसमें ऐड कर दी है। और इसको अब हम बादाम, पिस्ता और mango के कुछ पीसेस के साथ में इसको garnish कर देंगे। तो बहुत सिंपल है मस्तानी बनाना। तो इस तरह से आप ओकेशनली या फिर कोई गेस्ट आ रहे हो तो इजीली प्रिपेयर कर सकते हैं। आप 150 ml के भी गिलास आप बना करके रेडी कर सकते हैं घर में ही। और ये देखिए बहुत ही डिलीशियस लगती है ये मस्तानी पीने में। I hope आपको वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.